नमस्कार दोस्तों मैं एक बर्फें दरेंदर अफिला आपने YouTube चैनल में सौगत करते हूँ आपका फेज रेलेशन इन CC आज हमारा टॉपिक है दोस्तों आज का हमारा जो विशे है वो है CC में फेज रेलेशन्स Phase Relations यह एक concept नया नहीं है, इसको DD से पहले भी इस्तेमाल किया गया है अब question यह है कि why phase relation is required तो दोस्तो ऐसा है phase relation की आवश्चता क्यों पड़ी इस concept का concept डॉक्टर रगनाथा जी ने CC में इसका क्यों इस्तेमाल किया इसको हमें समझना होगा दोस्तो हम जानते हैं कि library में कोई भी पुस्तक या book अधिकतर विशे अनुसार ही रखी जाती है जिससे library user इस पुस्तक को विशे के अनुसार, subject के अनुसार महां से उठा सके और उसको इसको इस्तेमाल कर सके क्योंकि दोस्तो library में maximum approach subject wise होती है और सभी schedule भी subject को classify करते हैं आप कोई भी अगर schedule देखेंगे तो वो subject को main classes को knowledge को main classes में divide करता है सभी schedule भी subject को classify जिसको main class कहते हैं CC में main class, फिर 5 facet में विवाज़त होती है और facet isolates, facet जो हैं वो isolates में और फिर sub isolates जो एक पंक्ती में होते हैं जिनको हम arrays कहते हैं तो दोस्तों आगे देखते हैं कि जो आपको knowledge है वो आप देखेंगे ever expanding knowledge है, universe knowledge जो है ever expanding बढ़ रही है interdisciplinary subjects उसमें आ रहे हैं interdisciplinary subjects का मतलब हुआ कि जहां एक विशे ना होकर एक विशे से अधिक विशे का जोड़कर जो subject बनता है उसको interdisciplinary subject बोलते हैं आदकल collaborative research का जमाना है पिछले दस्कों से हम देख रहे हैं कि interdisciplinary subject पर ही काम हो रहा है वेग्यानिक मिलकर कई वेग्यानिक मिलकर एक विशे पर काम कर रहे हैं उसी प्रकार फिर पुस्त के भी आज interdisciplinary subjects पर ही आ रही है तो जो universe knowledge है उसको हमने देखा है कि schedule में हमने जब बाटा गया है ड़्टर रगनाथ ने जब जैसे schedule बनाया है दो में subject के आपस में relation हो सकता है knowledge को display करने के लिए relation between two facets भी हो सकता है of main class relation between two isolates of one facet एक facet का उसमें दो isolates भी हो सकते हैं एक पक्षक के दो एकलों के मत दें relation between two sub isolates of one facet और sub isolates जो की area हम देखते हैं वो one facet के या निकि personality या matter कोई भी अगर one facet है main class का उसमें सब isolates में भी आपस में relation हो सकते हैं दोनों facets के बीच में और facets के isolates के बीच में भी सम्मंध हो सकते हैं तब जाके हम यह universe knowledge को represent कर पाते हैं classify कर पाते हैं आगे देखते हैं दोस्तों Interdiscipline subject को जिब classify करने की बात आई इंट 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 सब्जेट का है कि जैसे कि आप समझ लीजिए डर्टर रंगनाता है जिन्हों जब इंट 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 सब्जेट की पुस्त के classify करने पड़ी तो इंट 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 से मतलब है कि जहां दो विशा आते हैं तो उसको हम complex उन्होंने डर्टर रंगनाता ने उसको complex subject का नाम दिया जैसे कि mathematics example समझिए जैसे कि mathematics for engineers आप दोस्तों इस बताइए कि mathematics for engineers की जो book है वो आप कहां रखें कौन से self में रखेंगे mathematics में रखेंगे या कि engineering में रखेंगे तो इसमें हम confusion आता है अगर इसमें तो इसी confusion खतम करने के लिए डर्टर रंगनाता ने एक नई डिवाइस पैदा कि नया एक टेक्निक निकाली उन्होंने जिसको कि उन्होंने नाम गिया था फिज रिलेशन तो उसमें क्या है दोस्तों जब जैसे example होगा mathematics for engineers, agriculture for economists इनी problems को solve करने के लिए विए परकार के phase relations बने हैं जैसे कि inter subject यानी की subject inter subject की बीच में तो जैसे कि यह complex subject हुआ तो inter related subjects को जो जुड़कर पुस्त के बन थी है उनको ही करने के लिए हमें phase relation का या दसा संबंद का डटर रमनातन जी ने एक new technique दी है आगे दोस्तों देखते हैं तो आप समझना पड़ेगा में से पहले की subjects क्या है ठीक है दोस्तों तो subject basic subject होता है जिसको कोई isolate ने होता main class होती है ठीक है जो कि जैसे कि mathematics हो गया engineering हो गया agriculture हो गया sociology हो गया इस तरह से subject होते हैं इनकों basic subject बोलते हैं दूसरा होता है compound subject, compound में क्या है कि basic class आएगी main class मतलब और एक isolate भी आ सकता है यह ज्यादा isolate भी इसके अंदर आ सकते हैं किसी एक facet के जैसे agriculture of wheat यह main class हो गया और यह इसका एक isolate हो गया एक facet का isolate हो गया personality का तो इसी तरह complex subject अब चर्चा करेंगे complex subject पर क्योंकि हमें phase relation जो है वो basic complex subject पर subject form by combination of two or more subjects basic subject भी है compound subject गो सकता है जैसे कि general relation between economics and agriculture अब आद देख रहे होंगे एक relation है अब बताई यह book कहां रखी जाए economics में जाएगी गारिकल्चर में जाएगी तो इनी problem को जैसे economics for statistics अब यह book कहां जाएगी कि economics में जाएगी यह statistics में जाएगी तो इस तरीकी जो problems face करने पड़ी उसके लिए फिर यह phase relations बने और उनके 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 शहियोजी चिन बने और उस शहियोजी चिन को जोड़ कर फिर हम इनको बनाते हैं अब आगे देखे दोस्तों phase relation दसा संबंध जैसे मैं दिखा रहा हूँ को एक animal assessment main class है इसको basic सभी बोल सकते हैं और यह जब इसके isolate से मिल गया इसके isolate से जब इसके बिल गया तो यह बोल गया compound subject बन गया ठीक है दोस्तों और इन सब कोम क्या बोलते हैं जब अगर रलेशन यह जब फेस हो गया यह भी फेस हो गया यह भी फेस हो गया अब इनके जब subject बनाएंगे तो इन जब को जोड होगा व्यूड्या एक रालेशन उसको बोलेंगे फेसरेलेशन अब बात करते हैं complex subject कि ज़िशक को जटिल भी इस भी बोलते हैं तो जटिल बिशे में दोस्तों क्या है कि दो मेन क्लास बोसकती है दो subject इंटर इन सब्सक्ते एक एक फ इनके बीच में भी relation हो सकता है ठीक है दोस्तों तो main classes के बीच में भी एक facets के isolates के बीच में और arrays के बीच में arrays के जो सब isolates हैं उनके बीच में भी relation बना कर हम complex अब जैने जटिल विशे के title बनाते हैं इसलिए phase relation की आविश्चता हमें पढ़ी आए दोस्तों types of phase relation समझते हैं there are three types of phase relation the relations may be between किसी देखो अंतर वर्ग दसा सम्मंद यानि कि subject inter subjects intra facet यानि कि अंतर पक्ष दसा सम्मंद यानि कि पक्ष यानि कि facets वो कौन से हो सकते हैं personality management sorry matter energy time space isolates तो यह सब क्या है यह facets हो कि इनके किसी isolates के बीच में intra array जैसे मैंने बताया कि array जो होते हैं उनके उनके अंदर बीच में जो यह सब isolates हैं उनकों बीच में भी सम्मंद हो सकता है तो इस तरह कि यह relations हो सकते हैं अब आगे देखते हैं तो kinds of phase relation यानि phase relation कि कितने परकार के हो सकते हैं तो colon classification में प्रतियक परकार के किया है जेनरल हो सकता है बैस हो सकता है कंपेरीजर हो सकता है डिफरेंस होसकता है इनके अंके अंतर पक्षच्छ के-अंतर फिजलेशन को इस्तिमाल करेंगे और कॉंप्लेट सब्जेट के टाइटल्स को हम बनाते हैं जिससे की हम उनको सेल्फ पे अरामे से रख सकें ठीक है आगे देखते हैं अब इसमें पहला क्या है इंटर सब्जेक्ट अंतर वर्ग दसा संबंद समझें दोस्तों इंटर क्लास ही बोल सकते हैं क्योंकि मेन क्लास हैं जो वो सब्जेक्टी रिप्रेजेंट करती हैं समझे दोस्तों, इसमें पहला है इंटर सब्जेक्ट और इंटर क्लास जिनरल रिलेशन, क्योंकि नहीं पीछी दिखाया आपको इस तरह के पांच रिलीशन से इनके भी चरचा करें जे, आगे अब इंटर सब्जेक्ट का मतलब होगा कि सब्जेक्ट की आपस में दो सब्जेक्ट मिलकर उसका फेज रेलिशन कैसे बनेगा जब दो मुख्या वर्गों की भी साधरन संबन दिखा जाता है तो इसका करेंटरी संबल यह होता है ठीक दोस्तों और जीरो इसके आगे ल सबस्क्राइब इसके मैटमेटिक्स का नंबर इजीरो लग गया उसके बाद ए और फिर ए डि ए नंगी दिखा रहा है एक रिलिशन उसके नंदर बीच में दिखा रहा है यहीियू केशन आ गया ये connecting symbol आ गया, ये engineering का नंबर आ गया, religion है philosophy में, religion connecting symbol और ये philosophy आ गया, ठीक है, इसमें आप देखेंगे, ये main classes हैं सब, education, engineering ये सब के main classes हैं, लेकिन general संबंध के बिच में general का है, अब दूसरा देखते है, bias relation, अब जब एक subject का दूसरे पर जुका हो जाए, बायस हो जाए दूसर subject, तो उसको सहुचिन B से जोडते हैं, ठीक है, इसमें जो विशे, दूसरे विशे के और जुकता है, उसे पहले लेते हैं, ठीक है, यानि कि जो जुक रहा है जैसे कि, mathematics for biologist, अब आप ये देखें, दो subject हैं आपर, अब ये पुस्ता कहां रखी जाए, ठीक है ना, mathematics for biologist, main क कि इसके लिए काम कर रहा है, biological के लिए काम कर रहा है, तो biological का number यहां पहले आ गया, ठीक है, biological का number यह नहीं कि जी, इसके symbol आ गया, और ये connective symbol आगिया और यह mathematics का number आगिया. आज धेखिये main class हैं अभी भी. mathematics for engineers वह ही. आप ने देखा mathematics याँ पर परवाबित है. तो याँ main class mathematics connectivity symbol आदो что для engineers. aesthetics for librarians ठीक है. यह statics जो है main class होगी. static जो है main होगया और वो librarians के लिए बन रही है. तो statics पहले आएगा और kinetic symbol or library science का main class बाद में आगी फिर आपते हमें inter class comparison में है अब यहाँ पर विशों के बीच में comparison है main classes के बीच में देखिए physics compared with chemistry ठीक है physics compared with chemistry ठीक है तो यह देखिए physics का number यह connecting symbol c और यह chemistry इसका chemistry का number आगया comparison between mathematics and engineering यहां main classes चल रही है अभी comparison चल रहा है लेकिन इसका relation यह आगया अपका mathematics, kinetic symbol और engineering political science, economics दोनों main classes है compared relation है इसलिए 0 और C लगेगा तो political science, W और kinetic symbol और economics compared ठीक है दोस्तों आगे रहते हैं inter class difference relation अब subject के भीच में difference की बात कर रहा है तो जैसे कि difference between history and politicals है दोनों main class है दोनों main subjects है कहां रखना है difference है history and politicals है तो V history का number आगया kinetic symbol और W क्या आगया political science, difference is biology and biochemistry, biology, kinetic symbol, biochemistry, language and literature, literature, language का number आगया, main class का, यह kinetic symbol आगया और यह literature का number आगया तो दोस्तों है difference relation है अभी हम inter class की बात कर रहे हैं लेकिन उसके अंदर पांच जो हैं किस तरह संबंद बन सकते हैं उसे चर्चा कर रहे हैं अब influence पर आते हैं जब दो विशो में एक विशे दूसरे विशे को प्रभावित करता है तो प्रभाव संबंद कहलाता है इसका प्रभावित होने वाले subject को पहले रखते हैं तता प्रभाव डालने वाला बाद में आता है ठीक है दोस्तों आप यह देखिए influence of mathematics on physics तो on physics नहीं physics प्रभावित हो रहा है ठीक है तो उसका physics का number पहले आ गया kinetic symbol आ गया और यह भी mathematics का number है influence of religion on philosophy philosophy का number पहले आएगा और kinetic symbol और religion का number पहले आएगा चलिए दोस्तों आगे देखते हैं आगे दोस्तों में दूसरा जो कि intra facet phase relation है अंतरपक्ष दसाएं कि एक main class के जो facet होते हैं यहने कि वो PMEST इसको हम बोलते हैं उनके बीच में उनके बीच में जो relation होगा यहनि किसी facet के बीच में उसके isolates के बीच में जब किसी एक मुख्य वर्ग कि किसी एक पक्ष ठीक है facet की दो समकच एकल संख्याओं, समकच एकल संख्याओं नहीं कि आइसोलेट्स में पारस पर एक संबंध हो तो अंतरपक्ष संबंध क्यालाता है, अंतरपक्ष मतलब इंटरफेशिट, यह संबंध किसी भी पक्ष की दो एकल संख्याओं के साथ हो सकता है, किसी भी, यानि कि प्र अजब हम चर्चा कर रहे यदि दो सब्जेट्स के बारे में, अब हम चर्चा कर रहे हैं एक फेसिट के दो आइसोलेट्स की बारे में, इंटर्फेसिट जाएंगे अने एवरों, जैसे ये फेचेट एनर्जी का हुजा तो यहां देखेंगे आभी मोर्फोलोजी और फिजलोजी का हैं इसलेट सेलेट एइसलेट फॉर एनर्जी फेचेट ठीक है? अब इसको देखते हैं एलेशन बेट्यूजी और फिजलोजी ये मेडिशन का नंबर आगया क्योंकि energy है, इसलिए colon के साथ 2 आ गया, morphology का नमबर आ गया, एक energy symbol आ गया, 0J, फिर 3, physiology का नमबर आ गया, तो समझ के दोस्तों, पहले हम ने 2 subjects के बीच में चिर्चा की थी, अब हम facets के 2 isolates के बारे में चिर्चा कर रहा हैं, आगे देखते हैं, ये था Hinduism and Janism, Hinduism and Janism, यहां भी देखिए आप, ये फोसाई in P के अंदर की है बात, personality, facet आ गया, इसके अंदर 2 isolates हो गया, Janism and Hinduism, ठीक है, अब यहां कैसे नमबर बनेगा, Hinduism, Janism, यहां की original नमबर आ गया, फिर ये जनिजम का नमबर आ गया, यहां से देखिए, sorry, Hinduism का नमबर आ गया, और फिर ये connective symbol के जनिजम का नमबर आ गया, यह देखिए आ, तो दोनों isolates है, अब यहां पर मेन क्लास की चर्चा नहीं है, अब है किसी facet के, किसी facet में जाकर उनके isolates है, उसमें एक bias relation भी है, Janism biased Hinduism, ठीक है, इसका connective symbol के है, जीरो के, अब आप देखो यहां पर, यह जनिजम हो गया, आइ Hinduism isolated हो गया, यह bias कर रहा है, यह जनिजम biased Hinduism, जनिजम biased Hinduism, जनिजम biased हो रहा है, इसका नमबर पहले आएगा, यहां जैसे लगाए religion का नमबर आगया, जनिजम का नमबर आगया, कनेटी symbol और Hinduism का नमबर आगया, जो bias होगा उसका पहले आएगा, Physiology for Pathologist, यहां देखिए, मैं आगया, ठीक है, और फिर यह connectivity symbol और यह pathologist का नमबर आगया, ठीक है दोस्तों, तो Physiology for Pathology इस तरह से bias relation वालों में हम इस तरह से बनाएंगे, अब आते हैं इंट्राफेसिट, comparison relation, ठीक है, यहां पर compare होगा, इंट्राफेसिट के isolates के बीच में, comparative study of Indian and American laws, यह laws हो गया, यह isolate 2 ह होगे, देखिए, facet है, यह, space facet है, तो dot के साथ लग गया, और अमरीका का नमबर आगया, यह comparison study of foreign trade in India and America, यह economics का नमबर आगया, एक्सपोर्ड और उसका नमबर आगया, कोड़ा नेर्जियस लिए, और dot, space और यह अमरीका का नमबर आगया, क्नेट्राफेसिट के साथ, फ difference between gold and paper currencies, ठीक है, इसको आप देखें पीछी यहाँ, यह economics का नमबर है, इसमें, economics मेन क्लास है, इसके अंदर यह 61 क्या है, isolate हो गया, 4CNP में, ठीक है, 4CNP के अंदर अगर हम personality facet में देख रहे हैं, तो 61 इसका, isolate हो गया, और यह लिख रहा है, कि इस money के लिए, आप M matter में ज देखेगा, और यहाँ पर paper का number बंद देखेगा, और यह matter है, ध्यान रखे matter है, तो क्यों, यह economics का number आगया, और यह 61 money का number है, matter है, इसलिए, connective symbol इसका, semicolon आगया, ठीक है, और फिर one number किसका आगया, gold का connective symbol आगया, और 4 किसका number आगया, paper का, यहाँ से, ठीक है, so difference of education in India and America, difference हा रहा है, किसमें education in India and America, facets की बात हो रही है, आप देखेगे आपर, इंडिया भी facet हो गया, अमरीका भी facet हो गया, तो यह education का number आगया, यह facet लग गया, dot के साथ, और यह अमरीका का आगया, बीच में country symbol आगया, Interfacet influence relation, अब प्रभाव करने वाले के लिए क्या है, 0 और R का है, प्रभावित होने वाला एकल, पहले रखा जाता है, और पवाड आलने वाला एकल बाद में आता है, तो influence of drug on cattle, influence of drug, यहनि किसका influence है, influence कौन कर रहा है, drug, किस के ओपर, cattle के ओपर, ठीके दोस्तों, तो जो influence हो नमबर आगया, यह drug का नमबर आगया, क्योंकि influence हो रही है, और यह cattle का नमबर आगया, बीच में connective symbol आगया, influence of manure on soil, agriculture में जाएंगे, manure और soil, ठीक है, यह देखें, manure और soil क्या है, isolates है, ठीक है, प्रभावित कौन सा है, manure है, तो manure का पहले आएगा, यहनि कि 2 और soil का नमबर बाद में एक आएगा, यह connective symbol के बाद बना गया, ठीक है, influence of manure on soil, यह influence का है, अब थर्ड है दोस्तों, intra-array phase relation, अब array के अंदर बात हो रही है, ठीक है, इसमें क्या है, जब किसी एक मुख्य वर्ग, के किसी एक पक्च की दो पंक्तियों, यानि array अत्वा एकल संक्यों, isolates क के अंदर जो, सब isolates हैं, उनके बीच में, relation जब होगा, तब, पारास पर एक में संब्ध हो, तो अंतर पंक्ति संब्ध क्यलाता है, यह भी पांच परकार के होते हैं, ठीक है, अच को आगे देखते हैं, intra-array general relation, ठीक है, intra-array general relation, जैसे कि, sociology of leader and working relation, अब देखें, आप array की inter-array, array के बारें बात कर रहे हैं, आप यहां देखिए, यह array है, ठीक है, यह क्या है, main class, यह 4CNP क्या है, यह आपका facet हो गया, facet के अंदर यह isolates हो गए, isolates के अंदर array हो गया, जो कि sub-isolates हो गया, अब sub-isolates और isolates के बीच में relation आता है, intra-array के अंदर, ठीक है, तो sociology of leader and working class sociology का main class आ गया, 48 किसका number है, leader का number, तो leader का number पहले आ गया, और working class का number, 49 है, लेकिन हम यहां पर खाली 9 लगाएंगे, यह एक ही array के अंदर है, 4 पहले ही आ चुका है, 4 चल रहा है, तो 48 हम लगा चुकी है, तो 4 अब दवारा repeat नहीं करेंगे, 9 working class का 9 लगाएंगे, ठीक है, इस एक रहे array के बीच में यही होगा, relation between minor and adult, अब यहां देखे, laws में जाईए, यह भी क्या देखो, एक array है, इसके अंदर सब isolates में जा रहे है, minor और ही adult, ठीक है, minor का number अगर 111 आ जाएगा, और फिर हम 1,3 adult का अगर लगाएंगे, तो यहां खाली हम 3 लगाएंगे, देखो, इ यह आप यह देखे, यह क्योंकि फोसीन P2 है, और P2 से पहले क्या कॉमा लगाया गया, इसलिए हमें यहां पर आप देखेंगे कि कॉमा लगाया है हमने, क्योंकि यह P2 है, और फिर यह लगा दिया हमने, कॉमा के बाद इसका minor का नमबर आगया, और कनेटरी से हमल के बाद का नमबर आगया, खालित थिरी, चलिए आगे चलते हैं, अब है, intra-biased, intra-aray biased relation, ठीक, आप bias चलेंगे, जैनिज्म biased Hinduism, तो फिर आगया इंट्रबेस्ट biased relation, ठीक है, अब biased मतलब कि bias होगा, यह नि कि परभावित होगा, तो जैनिज्म biased Buddhism, जैनिज्म क्या है, बाइज हो रह लेकिन किसी एक फिसेट के अंदर हो गाई, ठीक है, वही समझे ना, परस्नल्टी जैसे है, तो हम कैसे इसका नमबर बना रहे हैं, यह रिलिजिन का नमबर आ गया, थ्री, जरिज्म का नमबर आ गया, करेंटि सिंबल आ गया, जीरो, यू, और फोर आ गया इसका, बुद्धि म् education किसी ऑछिए ना इंटर क्लास के बीची में, अब हैरे की बीच में बात हो रही है, यह रूरल का नमबर का नमबर हो गया, अब दिखे कैसे बनाए, उसका नमबर आ गया, यह तो हम यह में आप आईए दोस्तों comparison relation अगर है तो, comparison between Hindi and Punjabi literature लिट्रेचर का नमबर आ गया, यह हिंदी का नमबर आ गया, फिर गनेक्टिक सिंबल और यह फिर 3, इसका नमबर आ गया, पंजाबी लिट्रेचर का नमबर आ गया, लेकिन खाली यहां पर 153 ना आकर 3 आया, क्योंकि यह एक ही array के अंदर है, फिर आता comparison between lecture and discussion method of teaching, अब यहां देखिए इसको, यह teaching है आप देखिए, 4C in E में है, ठीक है, यह energy हो गया, इसका 3 नमबर है, फिर यह lecture और method का आप देखेंगे, यह array के अंदर है दोनों, यह 97 है और यह 98 है, 97 तो लगेगा लेकिन यहां पर 8 लगेगा देखिए, education का आगया, colon के साथ 3 आगया, क्योंकि energy था, comma, ठीक है, फिर 97 किसका नमबर आगया यह, 97 आगया, lecture method का, और फिर 98, 98 के लिए यहां पर खाली 8 आजाएगा, और यह बीच में connecting symbol आगया, तो यह comparison था, intra array, अब आगे चली दोस्तों, इस difference को देख लेते हैं, intra array difference को, जब किसी मुख्यवर का एगी, पक्च की दो पंक्तियों अत्वा, एक लो संख्यों में अंतर संबंध है, तो वे अंतर पंक्ति, अंतर संबंध कहलाता है, देखिए दो दो, difference between education of genius and idiots, आईए यह यहां पर, यह education हो गया, यह main class होगी, T हो गया, फोसीन P हो गया, यानि यह आईए इसोलेट्स होगे, उन आईए इसोलेट्स की विच मर एरे हो गया, और एरे के यह सब इसोलेट्स होगे, ठीक है, अब इस पर हम देहें कैसे नंबर पना, difference between education of genius and idiots, education का नंबर आगया, 6-1 किसका नंबर आगया, देखो genius का नंबर आगया, 6-1, अब 6-2 आएगा, यह यह खाली 2 आगया, कनेटी सिम्बल के बार, ठीक है, difference between university and college library, क्योंकि main class library है, यह university library का नंबर आगया, कनेटी सिम्बल आगया, और यह college library का, इनकी 3-4, 3-3 होना चाहिए, लेकि 3 आएगा खाली, क्योंकि A की area के अंदर है, अब आता है influence, influence of wind on weather, प्रभावित होने वाला एकल पहले आता है, influence को ओन हो रहा है, wind हो रही है, influence of wind on weather, ठीक है, तो यह पहले आएगा, यह देख लीजी, कैसे हुआ इसको, यह main class U आ गया, और यह wind का नंबर हमें आपको दिखा हो, यह 283 यहाँ पर, एक isolate के बीच में, सब isolate में आपको यह नंबर मिला, wind का 283, ठीक है दोस्त 1 कहां से आया, यह 281, यह खली 1 आएगा, तो कि wind में हम 283 यूज कर सकते हैं, एक ही आए रहे है, तो 281 का 1 आएगा, इसी तरह देखे दूसरा, influence of university library and college library, तो यह दो main class हो गया, library science का, यह 3-4 का university library हो गया, connective symbol आग गया, 3 college library हो गया, 3-3-3 की जग है, 3 आगया, तो यह influence है दो टार, को ओर की सार ने अजन्स पी कॉरन अगया, लिव यू को आप सछता पड़िर थिकशन आप सबसाद कंंभरा का इसका मि अंगर बनाई है, अब उनको सेल उसे में कैसे रखा जाए, किस सब्जेट को रखा जाए, उसके अंदर रहे हम रहें देखते हैं कि क्या रहें है दोनों सब्जेट्स के बीजिमें किस प्रकार के लिए रिजिशन्स हैं उनके अकॉर्डिंग फिर हम उनको सहल्प में रखते हैं और उसी प्रकार हम उसका नंबर बनाते हैं तो दोस्तों आशा करता हूं कि मुझे आप आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर वाक झाल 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